वेलकुम बैक मैं चैनल में हूँ दिपिका और कैसे हो आप सब आप सब आप सब अच्छे होगे तो फ्रेंट्स 30 डेस कोर्स में 30 डेस ब्यूटिशन कोर्स में आज हम थ्रेडिंग की थ्यूरी करने वाले ही क्योंकि मैंने बता तो दिया है दिखा भी दिया है इससे पहले के कि दिखा दिया है कि थ्यूरी करेंगे थ्यूरी करेंगे थ्यूरी कर你看 to finish क्योंकि जो विझेस इन आप ऐसे देती है तो थोड़ा बहुत सब सभिके को समझ मेंद यह आजाएगी जो विगिनर सूशन को जला काफी अच्छे तरह से समझ जाएगी ऊकि तो थ्रेंड्स की से तो गैस आप लोग मेरी राइटिंग में मत चाहिएगा क्योंकि मेरी राइटिंग बिल्कूल भी अच्छी नहीं है तो थ्राइटिंग की थ्योरी में हमें पहले क्या क्या किन किन चीजों की नीड है पहले में वो लिख लेती हूं तो पहले नमबर में तो चाहिए आपको धा में आ भी रही है तो ऐसे आप धागा लिख सकते हो कि को कि कि लूज फॉर्डर कि सीजर्ण तो गैस यह हमारी जो नीड है हमें थ्रेडिंग के टाइम इन सभी चीजों के में नीड पड़ती है तो यह चीजें कोपी में नोट करनी है सबसे पहले हमें चाहिए धागा जो 40 नमबर का होना चाहिए उसके बाद हमें चाहिए लूस पाऊडर आप कोई भी लूस पाऊडर ले सकते हैं उसके बाद 3 नमबर में हमें सीजर्ण से यह सीजर हमें छोटा चाहिए ओके शीजर शोटा लेना है बड़ा नहीं लेना है उसके बाद हमें चाहिए स्ट्रेंजर एंड मॉंस्टराइजी स्ट्रेंजर हम तब यूज़ करेंगे जब हमारी क्लैंज की इसकी बहुत ज्यादा सैंसिटिव है एंड दाने आही जाते है a day asking के बाद तो ऐसे हम स्टेंजर उस करेंगे लेकिन अगर झिनकी से नोर्म है पर देञार सकते हैं मुपर कर सकते हो ऐसी कोई प्रोब्लम नहीं है लेकिन अगर इस तरह की प्रोब्लम देखे अगर दिखे आपको इस तरह की प्रोब्लम तो आप चूश कर सकते कि हमें क्या करना है क्या अप्लाई करना ओके तो यह चीजे आपको नोट करना है आप इसकी स्क्रिल स्वाट ले लेना या फटा फट से आप इसको नोट करेंगे इसके बाद हम बात करेंगे कि थ्रैडिंग थ्रैडिंग है क्या थ्रैडिंग हमें कहां कहां करनी चाहिए धागा कहां कहां मिन्सकी हम चला सकते हैं तो यहां पे मैं नोट कर लेती हूँ या फिर इसे मैं इरेज कर देती हूँ तो गैस अब हम जानेंगे कि ध्रेडिंग का जो धागा है हम कहां कहां पे चला सकते हैं सबसे पहले नमबर में आता है आईब्रो सबसे प्र penn ber haram पिलाएंग बनाते हैं तो दागा सबसे पहले नबर आइब्रो में चलती है उसके बार सेकंड campe the उलती है तब चिक्स पे यहां पर साइड पे जो हेर होते हैं तो बहुत सारे क्लाइन से हेर रिमूब करवा लेते हैं धागे से तो थर्ड नमबर में चिक्स में चलाएंगे और फूर्थ नमबर में चीन में चलाएंगे यहां पर चीन एरिया में भी हेर निकल आते हैं तो चीन में हमें अधागा चलाना पड़ता है तो फिक्त नमबर में करेंगे अपने इन सबी जबहों पे हमारे थ्रेडिंग का धागा जो है वह हम चलाते हैं जहां पर नंजूर्थ होती है जहां भी वह बोलते हैं ध्रेडिंग अपर लेस्फोरहेट तो नॉर्मल सभी करवाते हैं लेकि चिक्स और चीन भी कई बार हमें करना पड़ता है कई बार हमें क्लैंच बता देते हैं कि चिक्स और चीन एरिया में भी करना है तो धागा हम इन इन एरिया में चलाएंगे और इसके बार बात करते हैं कि सावधानिया हमें क्या बढ़त दी चाहिए तो सावधानिया रख सकते कि जब भी आप लाईंस की त्रेडिंग चला रही हो तो आपको धागा स्टेस करके पकड़ना है अच्छे से खोल करकर पकड़ना है जितनी बार मैंने बताया है उसके बाद में ध्यान रखने हमारी जो क्लाईंस से उनको अच्छे से होल करवाना है ऐसे करके उपर नीचे पोगोगी है स्पाइब तो इन सबी चीजमेर थ्राइड इंदा ל׏ है इसे भी आपको कर लेना है और धागा जहां भी आप सतरब गतला हो इसकी विडियोन वर्या को सब्सक्राइब करना है इसके बाद करेंगे कि हमें जब आइब्रो चलाने की जो धागा प्रैक्रिस करनी है वो हम काहा कर सकते हैं तो नेक्स वीडियो में बताऊंगी तो आज की वीडियो अगर आप लोगों को जरा भी हैल्फुल लगी हो तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर जरूर करना मेरे चारव पर कुछ में जोएन हो रहे हो कहीं भी आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो मुझे कमेंट कर सकते हो क्योंकि मैं आपको हर चीज समझाने वाली हूं स्टेप बाइस्टेप समझाने वाली हूं जिससे कि आप घर बैठे यह कोर्स कम्प्रीट कर लो आज के लिए इतने ह मिलते हैं नेक्स वडियो में तब तक एलिए बाबाए